एक कंपनी camro कंपनी का जो स्टील का कढ़ाई है जो कि बहुत अच्छे रेट में मिल रहा था फ्लिपकार्ट पे, ऐसे ये पैकिंग में आया था। और ये camro कंपनी का है, TRI-PLY कढ़ाई है, स्टील का कढ़ाई है और 4 लीटर का है। समथिंग ये 4.5 लीटर है, लेकिन 4 लीटर इसमें बोला गया है, वास्तव में ये 4.5 लीटर लग रहा है। ये camro कंपनी का कढ़ाई है जो कि ऐसे ही पैकिंग में आया था। कुछ वैसे जो गत्ते वाला पैकिंग होता है कंपनी का ब्रांड व्रांड वगैरह जैसे है वैसे पैकिंग नहीं है। लगता है रेट कम करने की वजह से वो सब पैकिंग को निकाल दिया गया है ताकि कॉस्ट इसका कम हो। तो ये रहा इसका कढ़ाई जो कि कमारो या कमरो जो भी कंपनी है वही उसका ये 4.5 लीटर कढ़ाई है, लेकिन 4 लीटर बोल के दिया गया है। और ये TRI-PLY कढ़ाई है। इसमें 18x8 जो स्टील ऊपर में आता है, नीचे 304 का स्टील रहता है। और ये SS sauce लिखा गया है, मतलब स्टील स्टील और एल्युमिनियम। एक camro 18x8 आप लोग देख रहे होंगे। और इसमें एक प्लास्टिक के जो हैंडल आते हैं, थोड़े पतले हैं लेकिन अच्छे हैं, टूटेंगे नहीं। रिपीट है तो उसमें हटने का नाम ऐसा सोचने का बात नहीं है। इसमें जो है वेल्डिंग वाले भी आते हैं, लेकिन वेल्डिंग वाले स्पॉट वेल्डिंग होते हैं और कुछ दिन बाद छोड़ देते हैं। यहाँ पीछे इसका ISI बिल्कुल ब्रांडिंग है। एक गैस इंडक्शन और हॉट प्लेट जो भी है, गैस सब पे चल सकता है। और इसका बॉक्स नहीं है तो इसका स्टिकर इस कढ़ाई के ऊपर ही मार के दे दिया गया है। तो ये रहा इसका कुछ लुक। और इसका मोटाई की बात करें तो 2.5 mm लगभग मोटा है ये। अंदर भी एक ग्लॉसी फिनिश वाला ही स्टील है, मैट फिनिश का नहीं है। और इसका प्लास्टिक जो है बैकलाइट प्लास्टिक लगाया गया है ताकि वो गर्म ना हो। और कढ़ाई कितनी भी गर्म हो आप आराम से उतार सकते हैं, गर्म नहीं होगा हैंडल। अंदर इसका एक स्टिकर लगा है, उसको छुड़ाने के लिए थोड़ा गर्म करना पड़ेगा। और यहाँ पे 18x8। और इसका वारंटी गारंटी की बात करें तो वैसे तो जो इसका camro कंपनी का ही जो आता है वो 5 साल की वारंटी के साथ आता है, लेकिन इसमें कोई वारंटी कार्ड नहीं है तो हम इसको कुछ कह नहीं सकते हैं। और 7 दिन का रिप्लेसमेंट वारंटी इसका दिया गया है। वैसे स्टील के अच्छे बर्तन जो रहते हैं वो जल्दी ख़राब नहीं होते हैं और उसका गारंटी भी रहता है, केवल स्टील फटने का, हैंडल वगैरह का गारंटी नहीं रहता है, या कुकर हो या कढ़ाई हो।
और इसकी साइज़ की बात करें तो यहाँ से यहाँ तक लेके 38 सेंटीमीटर है। चलिए गैस पे रख देते हैं उसका स्टिकर छुड़ाने के लिए। एक बार कोशिश करते हैं स्टिकर छुड़ाने का। तो थोड़ा इसको गर्म होने देते हैं और इसके बाद कोई चाकू या कुछ नुकीली चीज़ लेके आराम से स्टिकर को उतार लेंगे। थोड़ा गर्म होने देते हैं इसको। और एक चाकू रहा तो ये बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा क्योंकि इसमें कुछ है नहीं। तो इस चाकू से देखिए थोड़ा बहुत हटाने पे स्टिकर अभी फ़िलहाल हटने लगा है। थोड़ा बहुत हट जाएगा तो इसको हाथ से खींच देंगे, आराम से निकल जाएगा। तो बहुत आसानी से निकल चुका है। अब इस साइड के स्टिकर जो हैं उनको निकालना है। इधर इस साइड के स्टिकर जो हैं, तो इधर दो स्टिकर हैं, एक उसका जो फीचर लिखा गया है वो वाला स्टिकर है, एक कंपनी का ब्रांड का स्टिकर है। तो ये स्टिकर अच्छे से हट चुका है और ये वाला स्टिकर को हटाते हैं अभी। एक चाकू से ही थोड़ा बहुत नोक से कर देंगे, उसके बाद इसको खींच देंगे, आसानी से निकल जाएगा। क्योंकि अभी कढ़ाई गर्म है तो देखिए निकल चुका है आसानी से। और इसको धुलाई कर लेंगे। धुलाई करने के बाद फिर इसमें कुछ बना सकते हैं। तो धुलाई हमने कर लिया है। देखिए इसमें बहुत लोग बोलते हैं चिपकता है स्टील के बर्तन में, तो देखिए हम सब्जी बना रहे हैं, देखिए आप लोग के सामने चिपक रहा है कि नहीं चिपक रहा है। तो इसमें प्याज वगैरह का ऐसे तड़का मार रहे हैं। हाँ चिपकता है, जलता है, तो ये पहले तड़का ही मारने में जलता चिपकता है, बाद में पानी डाल देने के बाद कुछ चिपकेगा नहीं। तो पहले ही आपको मैं दिखा देता हूँ। कुछ देर तक इसको भून के, थोड़ा देर तक ही भून के दिखाएंगे कि चिपक रहा है कि नहीं चिपक रहा है, क्वालिटी कैसा है इसका। तो ऐसा मान के चलिए नॉन स्टिक जो होता है उससे आधे से थोड़ा अच्छे नॉन स्टिक जैसा काम करता है। नॉन स्टिक तो पूरा नहीं बोल सकते, लेकिन आधा नॉन स्टिक जैसे ही काम करेगा ये। ये जो TRI-PLY technology इसी के लिए आया गया है कि चिपके उपके नहीं इसमें और अच्छे से हीट को डिस्ट्रीब्यूटन हो, क्योंकि बीच में जो एल्युमिनियम होता है, नीचे ऊपर स्टील होता है, बीच में एल्युमिनियम होता है, तो उससे हीट चारों तरफ फैल जाता है, जिससे कि चिपकने जलने का चांस बहुत कम हो जाता है।
बहुत अच्छे से भून के दिखा रही हैं ताकि आप लोग को मालूम चल सके कि चिपक रहा है कि नहीं चिपक रहा है। और एक कढ़ाई बेझिझक आप लोग ले सकते हैं। कुछ सब्जी वगैरह डाल के भी इसको भूनेंगे, मसाले डाल के भी भूनेंगे, सब कुछ डाल के भून के दिखा रहे हैं। बाद में तो पानी डालने के बाद कुछ चिपकने वाला नहीं है। 1440 रुपये में मिला है, आप लोग ले सकते हैं फ्लिपकार्ट।